वेलकम दोस्तों, मार्केट खुलने वाला है और उससे पहले आपके सामने थोड़ा सा इंपॉर्टेंट अपडेट, बहुत ज़रूरी अपडेट, बहुत ज़्यादा आपको जानना ज़रूरी है बिफोर द मार्केट में एग्रेसिव कोई सी भी एंट्री लेने से पहले। तो फटाफट वीडियो शुरू करते हैं, बहुत कम समय लूँगा लेकिन वीडियो कंप्लीट देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने लिस्ट है कि ये सारे नेटो देश हैं, कौन सा कब शामिल हुआ है, एयर वाइज यहाँ पर नाम आ रहे हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों 2023 फिनलैंड। और फिनलैंड है दोस्तों बिल्कुल रसिया से चिपका हुआ, सटा हुआ। तो इससे रिलेटेड खबर आई है बड़ी वाली, ये भी नेटो देश में शामिल हो गया है। बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों। लगभग दोस्तों 1300 किलोमीटर का बॉर्डर साझा करने वाला है ये नेटो देशों के साथ, और रूस इससे बिल्कुल भी खुश नहीं है, बहुत नाराज़ हो गया है इस पर्टिकुलर डिसीजन की वजह से। और एक न्यूज़ और निकल के आ रही है, वो भी देखते हैं। इसी वजह से दोस्तों रूस ने फिनलैंड को दे दी है बड़ी धमकी कि भैया ये आपने जो भी किया है बिल्कुल सही नहीं किया है, ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा थ्रेड है रसिया के लिए, और वो भी अपने सैनिक बॉर्डर पे खड़े करने वाला है। और भी अपडेट हैं दोस्तों, बने रहिए। साथ साथ दोस्तों एक मैगजीन में ये भी आया है इंडिया के बारे में कि भैया रूस सप्लाई देने में दिक्कत कर रहा है इंडिया को। सो दोस्तों ये जो वॉर वगैरह चली है यूक्रेन के साथ, उस वजह से बताया जा रहा है। अभी कितना सच है कितना नहीं, दैट इज़ अदर थिंग. साथ साथ दोस्तों आरबीआई की जो मीटिंग चल रही है उसका फैसला आ जाएगा चार तारीख को, और हाई probability लग रही है कि point two five B P S rate hike होगा। अब देखते हैं कितना होता है, क्योंकि जो डेटा आ रहा है जीएसटी का, अदर डेटा, वो सब अच्छा आ रहा है, तो वो कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रहा है कि रेट हाइक और हो सकता है। बट कितना होगा क्या होगा उसका आउटपुट दोस्तों छः तारीख को निकलने वाला है। साथ साथ दोस्तों एस जी एक्स पॉजिटिव दिख रहा था आ, कल सुबह के टाइम पे सौ सवा सौ पॉइंट, अब थोड़ा नेगेटिव दिख रहा है। तो दोस्तों ये ऊपर नीचे चलता रहेगा क्योंकि एक रेजिस्टेंस के पास है। अब देखने वाली बात यह है कि ये सत्रह छः सौ से ऊपर टिकता है तो जाहिर सी बात है एक ब्रेकआउट वाला सिनेरियो हो जाएगा यहाँ पर, और सत्रह चार सौ पचास के नीचे जाता है तो फिर ब्रेकडाउन वाला सिनेरियो हो जाएगा। तो आपको ये ध्यान रखना कि डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज है, इसके एस जी एक्स कहाँ टिक रहा है। और दोस्तों जैसी सिचुएशन लग रही है तो हाई probability लग रही है कि ब्रेकआउट दिखाएगा और ब्रेकआउट फेल करेगा, क्योंकि भैया ये बड़ी न्यूज़ है जो मैंने आपको बताई है। और NIFTY की बात करें दोस्तों, NIFTY अगर सत्रह चार सौ पचास के ऊपर खुलता है तभी हाई probability है कि ये और ऊपर जा सकता है और टारगेट आ सकता है सत्रह पाँच सौ सत्तर तक का। ये आप लेवल नोट कर लेना दोस्तों, एक शर्त है सत्रह चार सौ पचास के ऊपर खुलना चाहिए NIFTY, तभी ये और ऊपर जा सकता है, क्योंकि अगर सीधे रेजिस्टेंस पे खुलेगा तो जाहिर सी बात है नीचे आ जाएगा। और वहीं डाउन साइड की बात करें सत्रह तीन सौ बारह, ये दो लेवल है दोस्तों। अगर सत्रह तीन सौ बारह और सत्रह चार सौ पचास के बीच में खुलता है तो मार्केट इसी रेंज पे साइडवेज रह सकता है, क्योंकि अभी एक दिन और बचा है एक्सपायरी को। तो अगर इस रेंज में प्ले आउट करना है आपको तो सत्रह चार सौ पचास से सत्रह तीन सौ की रेंज में आप स्कैल्पिंग ट्रेड ले सकते हो। लेकिन अप मूव के लिए, सी साइड के लिए दोस्तों सत्रह चार सौ पचास के ऊपर सस्टेन होना इंपॉर्टेंट है, चाहे वो गैप अप से सस्टेन हो, चाहे वो थोड़ा रेंज बना के तब ब्रेकआउट देके सस्टेन हो, लेकिन सत्रह चार सौ पचास के ऊपर जाएगा तभी सत्रह पाँच सौ सत्तर तक के टारगेट आएंगे। ये मोटा मोटा था। सत्रह तीन सौ के नीचे दोस्तों कंप्लीटली फिर निगेटिव टेरिटरी के अंदर चले जाएगा NIFTY.
साथ साथ दोस्तों ये जो न्यूज़ चल रही है पुतिन और नेटो, फिनलैंड, और दोस्तों ऐसे कोई सी भी एक बड़ी न्यूज़ कभी भी मार्केट के अंदर बहुत बड़ा कह सकते हो एक मूव ला सकती है। तो आप लोग अगर को अगर टाइमली अपडेट चाहिए तो आप हमारा Free Telegram चैनल भी ज्वाइन करके रखिए दोस्तों। कुछ भी ऐसा आता है मैं इमीडिएट इसके अंदर पोस्ट कर दूंगा। साथ साथ मैं इसके अंदर जो चार्ट और लेटेस्ट जो भी बाइंग सिग्नल होते हैं मैं वो शेयर करते रहता हूँ एजुकेशन पर्पज़ के लिए, तो बहुत हेल्प होने वाले हैं अगर आप लोग optionstrading करते हैं तो। उम्मीद करता हूँ बात समझ में आएगी। बात समझ में आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।